पाठ बारह बॉक्स को फिर से करें। जब मैंने अपना खुद का मनी बॉक्स बनाना शुरू किया तो मुझे लगभग छः माइनस आठ का समय लगा नकदी प्रवाह बैंकों को जगह में लाने के लिए महीने। और फिर कुछ साल बाद सिस्टम के कुछ हिस्सों को एक बार फिर से करना पड़ा। हमारा आर्थिक जीवन अस्त व्यस्त है। भी कई बैंक खाते, जीवन साथी माता पिता बच्चों के साथ संयुक्त खाते। लेकिन एक बार हो जाने के बाद, काम अभी भी समाप्त नहीं हुआ है। स्टफ हैपन्स। आप नौकरी खो देते हैं, आप उन्हें बदल देते हैं, आप शहरों को स्थानांतरित करें। बच्चे स्वतंत्र हों, आप जीवन साथी खो सकते हैं या तलाक ले सकते हैं। माता पिता मरो, आपके पैसे के डिब्बे में बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन आपके द्वारा बनाई गई संरचना हमेशा आपको एक बार लौटने के लिए एक ढांचा प्रदान करती है। जीवन की घटनाओं का बवंडर गुजरता है। मेरे मामले में मेरे पति एक नई नौकरी में चले गए एक अलग शहर में और हमें बैंक खातों पर फिर से काम करना पड़ा। नकदी प्रवाह प्राप्त करना सिस्टम राइट पूरे मनी बॉक्स के सुचारू रूप से काम करने की कुंजी है। बेशक, खातों के बीच पैसे स्थानांतरित करने के लिए आपको ऑनलाइन बैंकिंग का उपयोग करने की आवश्यकता है और उत्पादों में इस काम को सुचारू रूप से करने के लिए जीवन को फिर से स्थापित करना। चिकित्सा और आपातकालीन निधि में समय लगेगा। एसआईपी चुनना और फिर स्थापित करना आराम से करना। लेकिन एक बार यह सब लेगवक हो जाने के बाद, आपके पास वास्तव में जानने की विलासिता है कि आपका पैसा एक योजना के लिए काम कर रहा है और आपको हर कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है महीने, अब क्या खरीदें। न केवल हमारा जीवन, बल्कि बिक्री के उत्पाद भी गतिशील हैं। कभी कभी एक बेहतर उत्पाद साथ आता है और आपको अपने पास जो कुछ है उसे छोड़ना पड़ सकता है नया, यदि संक्रमण की लागत कम है। उदाहरण के लिए, सरकार के सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के मुद्दे आज सोना रखने का सबसे अच्छा तरीका है। वे ईटीएफ मार्ग से बेहतर हैं क्योंकि कोई कीमत नहीं है और आपको नामात्र मिलता है आपके सोने की होल्डिंग पर ब्याज। या जब term life insurance plan online हो गए हों वर्ष 2010 के आसपास। एजेंट के बाद से प्रीमियम लगभग आधा हो गया, प्रत्यक्ष बिक्री से कमीशन हटा दिया गया। हमने अपनी पुरानी योजनाओं को छोड़ दिया और नए खरीदे। इस तथ्य के बावजूद कि अधिक आयु वर्ग में हमें अधिक भुगतान करना पड़ता था प्रीमियम। आपका मनी बॉक्स एक गतिशील इकाई है और इसे यह देखने के लिए समय समय पर जाँच की आवश्यकता है कि क्या आपका स्थिति बदल गई है।
या प्रस्ताव पर बेहतर उत्पाद हैं। जब आप बदलते हैं तो क्या करें? बदलाव कई तरह से आ सकता है। सबसे अजेय उम्र है। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है, आपके मनी बॉक्स की संरचना बदल जाती है। उदाहरण के लिए, जैसा कि आप निकट हैं सेवानिवृत्ति और आपका सेवानिवृत्ति कोष बनता है, आपके बच्चे स्वतंत्र हो जाते हैं। जीवन बीमा पॉलिसी की आवश्यकता दूर हो जाती है। हमें केवल एक जीवन बीमा की आवश्यकता है यदि परिवार आपके मासिक वेतन चेक पर निर्भर करता है। एक बार आपकी सेवानिवृत्ति हो जाने के बाद जगह में कॉर्पस और ऋण से मुक्त हैं, आपको जीवन बीमा की आवश्यकता नहीं है। यदि आप अपने तीसवें दशक से वास्तव में सस्ते टर्म प्लान पर बैठे हैं तो कोई उपाय नहीं है इसे जारी रखने में नुकसान है। लेकिन आपको टॉप अप करने या अधिक खरीदने की आवश्यकता नहीं है। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है, आपकी जोखिम क्षमता कम हो जाती है और अपने परिसंपत्ति आवंटन पर फिर से काम करना एक अच्छा विचार है। आपकी उम्र के रूप में इक्विटी को कम करना। आपको कितनी इक्विटी रखनी चाहिए, इस पर एक नियम है, सौ माइनस आपकी उम्र। तीस साल की उम्र में आपकी सत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी इक्विटी में होनी चाहिए और सत्तर साल की उम्र में आपके पास अपनी हिस्सेदारी का तीस प्रतिशत इक्विटी में होना चाहिए। यह एक अच्छा है यह देखने के लिए कि क्या आप ट्रैक पर हैं। अपने मनी बॉक्स का वार्षिक ऑडिट करने का विचार है। व्यक्तिगत परिवर्तन नौकरियों के आसपास हो सकते हैं। आप बहुत अधिक ऊंचाई पर जा सकते हैं, नौकरी दे रहे हैं या आपका साथी काम पर जा सकता है जिससे परिवार की आय में वृद्धि हो सकती है। आपकी जोखिम क्षमता बढ़ जाती है क्योंकि अधिक धन मनी बॉक्स में प्रवाहित होता है। याद है, इसका उपयोग न केवल जीवन शैली को बढ़ाने के लिए बल्कि बचत के लिए भी करें। आपके बच्चे बड़े हो सकते हैं और अपनी शिक्षा और विवाह के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए स्वतंत्र हो जाते हैं। धन मुक्त कर देते हैं। इन्वेस्टेड बॉक्स वास्तव में इस सब के साथ आपकी सेवानिवृत्ति के लिए काम कर सकता है। पैसा जो अब शिक्षा और शादी के फंड से आपके खाते में जाता है, सेवानिवृत्ति कोष। आपको अपने माता पिता से धन या संपत्ति का एक गुच्छा विरासत में मिल सकता है। उस जलसेक को फिर से आपके धन बॉक्स को पुनः व्यवस्थित करने की आवश्यकता होगी। उत्पाद बदलते समय क्या करें? आपको अपने मनी बॉक्स से किसी उत्पाद को बाजार में एक नए उत्पाद से बदलना चाहिए, केवल अगर यह अपने आप में एक बेहतर उत्पाद है।
या प्रतिस्थापन के कारण आवश्यक बनाया गया है आपकी परिस्थितियों में परिवर्तन। एक बेहतर उत्पाद या तो सस्ता होता है या बेहतर देता है लाभ या दोनों। यदि आप प्रबंधित फंड में निवेश करते हैं, न कि ईटीएफ और इंडेक्स फंड में, तो आपको करने की ज़रूरत है जांचें कि आपके द्वारा चुने गए फंड अभी भी अच्छे हैं या नहीं। कभी कभी फंड हाउस हार जाते हैं, भाव, वे बिक जाते हैं, फंड मैनेजर चले जाते हैं, या बुरे वर्षों की एक श्रृंखला होती है। प्रबंधित फंड का मतलब है कि आपको अपने मनी बॉक्स में फंड को ट्रैक करना होगा। अगर फंड नम लंबे समय तक कटौती करें, इसे भुनाना और अन्य फंडों में स्विच करना बेहतर है। यदि आप नहीं करते हैं खुद को यह सब करते हुए देखें। ईटीएफ या इंडेक्स फंड के साथ बने रहें। जब बाजार चढ़े या गिरे तो क्या आपको अपने बॉक्स को फिर से तैयार करना चाहिए? बहुत मुश्किल से उठना या बहुत तेजी से गिरना, हम में से ज्यादातर लोग झुंड से प्रभावित हो जाते हैं मानसिकता और बेचना चाहते हैं जब शेयर बाजार दुर्घटनाग्रस्त हो रहे हैं और खरीदना चाहते हैं अधिक जब वे बढ़ रहे हैं। मुझे हाल ही में एक पारिवारिक मित्र का मेल मिला जो चाहता था अपने पिता, बहनों और खुद के लिए कुछ पैसे निवेश करने के लिए। वो एक योजनाकार के साथ काम करता है जिन्होंने लोगों की प्रोफाइल को देखते हुए बैलेंस्ड म्यूचुअल फंड की सिफारिश की थी और उस समय मूल्यांकन से परे बाजारों की तेज वृद्धि। यह एकमुश्त राशि थी निवेश और योजनाकार ठीक ही नहीं चाहते थे कि उनका ग्राहक जोखिम घर ले जाए निवेश के तुरंत बाद कीमतों में अचानक गिरावट। मेरे दोस्त ने मुझे यह कहने के लिए लिखा कि उसका परिवार उससे ज्यादा जोखिम लेना चाहता था। योजनाकार क्या सिफारिश कर रहा था और पूछें कि उसे क्या करना चाहिए। बढ़ते बाजार लोगों को जितना चाहिए उससे अधिक जोखिम लेने का प्रभाव पड़ता है। मेरी सलाह मेरे दोस्त को योजनाकार की सिफारिशों के साथ रहना था और परिवार की उम्र और स्थिति को देखते हुए अधिक रूढ़िवादी पोर्टफोलियो के साथ रहना था। आपको अपना बॉक्स फिर से करना होगा, लेकिन बाजार की विपरीत दिशा में आंदोलन। एक बढ़ता बाजार आपके द्वारा कहे गए परिसंपत्ति आवंटन की प्रकृति को बदल देता है के साथ सहज थे। इक्विटी और डेट में 50 50 आवंटन के बारे में सोचा तो जब बाजार कम थे तो आपको अच्छा लग रहा था। वो बदलाव क्यों होना चाहिए जब बाजार ऊंचे हैं? यदि बाजारों में वृद्धि आपके आवंटन अनुपात को 60, 40 में बदल देती है, तो आपको पुनर्संतुलन यानी।
इक्विटी बेचें और वापस जाने के लिए अधिक डेट फंड या बॉन्ड खरीदें। पचास पचास आवंटन। गिरते बाजारों में विपरीत सच है। क्यों बेचोगे जब कीमत कम है? अपना आवंटन वापस पाने के लिए और अधिक खरीदने का यही समय है जिस स्तर पर आपने कहा था कि आप चाहते थे। सावधान रहें कि बाजार में उन्माद और गुस्सा न फैलें आप अपने पैरों से। आमतौर पर यह एक अच्छा विचार है कि वर्ष में एक बार बॉक्स को खोलकर मूल्यांकन किया जाए कि क्या इसकी आवश्यकता है। परिवर्तन। अगर आपके पास फंड का प्रबंधन है तो साल में दो बार यह जांचना एक अच्छा विचार है कि आपके उत्पाद निश्चित रूप से हैं। यदि आप एक इंडेक्स फंड या ईटीएफ व्यक्ति हैं, तो आप नहीं करते हैं वार्षिक चेक से अधिक की आवश्यकता है। याद रखें, वार्षिक चेक से अधिक की आवश्यकता है। याद रखें, यही इस पुस्तक का उद्देश्य है। सेवा अधिक करने के लिए वित्तीय सुरक्षा के बारे में चिंता करने से अपना समय और दिमाग मुक्त करें। सार्थक बात।